हेलो sagittarius, मैंने देखा है जब दिल से रिलेटेड बातें होती हैं ना तो लोग कुछ ज़्यादा ही क्यूरियस होते हैं। कौन हाँ बोलने वाला है, कौन ना बोलने वाला है, ब्लेसिंग्स क्या होंगी, आगे होने वाला फ्यूचर पार्टनर कैसा दिखता होगा, क्या करता होगा, ये सारी क्यूरियोसिटी बहुत ज़्यादा होती है लोगों को, इनफैक्ट करियर और यूजुअल लाइफ से ज़्यादा। तो इसलिए इस रीडिंग में मैं ये सारी चीज़ें कवर करने वाली हूँ। जितने भी मुझे मैसेजेस आएंगे यूनिवर्स से, मैं वो सारी पूरी कोशिश करूँगी वो सारे मैसेजेस कवर करने की। ठीक है, स्टार्ट करते हैं इस रीडिंग को for the next ten days, first to tenth June के लिए। आइए यूनिवर्स प्लीज़ बताएं sagittarius के लिए क्या मैसेजेस हैं for the first ten days of June. Universe please बताएं sagittarius के लिए क्या मैसेजेस हैं for the first ten days of June. Okay, ओहो, ओके। तो sagittarius हमारे पास है तीन cards, Knight of Wands, Queen of Swords, Three of Swords. अब इवन दो ये रीडिंग नेक्स्ट टेन डेज की है, बट थोड़ा सा ना फिक्सेटेड मत रहिएगा दिनों पर, थोड़ा सा स्पिल um, होती है energy, plus minus few days लेके चलिएगा। अब हमारे पास है नाइट ऑफ वॉन्ड्स और क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स। तो यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स जो है एरीज, लियो, sagittarius, वो आपकी एनर्जी है। क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स जो है ना air sign, Gemini, Libra, Aquarius, ये दूसरे सान, दूसरे इंसान की एनर्जी है। और यहाँ पर मुझे दिख रहा है थ्री ऑफ सोर्ड्स जो कि है हार्ट ब्रेक। ये थोड़े टाइम से मुझे sagittarius आपके लव और जनरल रीडिंग में भी ये चीज़ आ रही है कि आपके पास्ट में कोई तो हार्ट ब्रेक हुआ है। अब हार्ट ब्रेक ज़रूरी नहीं है कि कोई आ, कहते हैं ना कि एक शादी टूटी हो, रिश्ता टूटा हो या कुछ वैसी चीज़ें भी हो सकती हैं, बट आ, किसी इंसान ने आपको धोखा दे दिया तो आपका दिल टूट गया, वैसा भी हो सकता है। आपका किसी दोस्त ने आपका दिल तोड़ तोड़ दिया, दोस्त भी तो दिल तोड़ते हैं, तो यहाँ पे वैसा भी हो सकता है। थोड़ा सा लिटरल सेंस में मत लीजिएगा, देखिएगा अपनी लाइफ में इधर उधर थोड़ा सा वाइडर वो आ, करके पर्सपेक्टिव। तो आम, हाँ, तो यहाँ पे ना मुझे ऐसा लग रहा है पास्ट में कुछ तो दिल टूटा है आपका, क्योंकि आम, और आपकी जो एनर्जी है ना वो मुझे ऐसे लग रहा है कि आप बहुत हेस्टी डिसीजंस ले रहे हो अभी इस टाइम पे। नाइट ऑफ वॉन्ड्स हमें क्या बताता है कि बहुत ही ना एक्शन ओरिएंटेड तो हो, तो हो आप, जल्दबाजी थोड़ी ज़्यादा कर रहे हो। मैं कैसे इस इस एनर्जी को कैसे समझाऊं, जल्दबाजी कर रहे हो बट um, बिना सोचे, बिना सोचे जल्दबाजी कर रहे हो, या दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप बिना सोचे जल्दबाजी कर रहे हो, चीज़ें कोई भी डिसीजंस बहुत जल्दी जल्दी ले रहे हो, या फिर यूनिवर्स ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप उन लोगों में से हो जो कि एक्शन लेते हैं, जो कि काम करते हैं, बट अभी इस टाइम पे ना आप कर नहीं रहे हो वो चीज़, आप डिले करे चले जा रहे हो काम को, आप बस सोच में पड़े हुए हो किसी, कुछ तो प्रोक्रेस्टिनेशन होती है ना, आप सोच में पड़े हुए हो किसी, जबकि ऑपोजिट एनर्जी पूरी उसकी है क्वीन ऑफ सोर्ड्स की, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस की बिल्कुल ऑपोजिट एनर्जी है। ये इंसान जो है ना, ये पूरे अपने फॉर्म में है इस टाइम पे, ये um, अभी ऑर्गेनाइज्ड है, uh, ये थोड़ा सा कहते हैं ना क्विक थिंकिंग होती है कि जल्दी सोचना और जल्दी करना और तरीकेवार सोचना, गलत चीज़ें नहीं करना। तो यहाँ पे इस इंसान की मुझे ये एनर्जी आ रही है। और थ्री ऑफ सोर्ड्स तो मैंने बता ही दिया, तो कुछ मैच नहीं कर रहा है आपका और इस इंसान का। दूसरी चीज़ जो मुझे ध्यान में आ रही है अभी, एक इंट्यूशन आई, बहुत स्पेसिफिक मैसेज है ये। हो सकता है कि जो दिल जो आपका टूटा है उस वजह से आप आ, आप हेस्टी डिसीजंस ले रहे हो या प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे हो, जो भी है, आपकी डिसीजन मेकिंग ऑन पॉइंट नहीं है अभी इस टाइम पे। But in the next ten days plus minus few days आप एक क्वीन ऑफ सोर्ड्स में टर्न हो जाओगे। आपके पास पर्सन होंगे जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस, बट अभी in the next ten days आप एक क्वीन ऑफ सोर्ड्स में टर्न होगे, जो कि क्विक थिंकिंग करते हैं, ऑर्गेनाइज्ड होते हैं, चीज़ों को हिसाब किताब रखते हैं चीज़ों का, ऑल ओवर द प्लेस नहीं है। तो आपका ना मुझे ऐसा लग रहा है, दूसरी चीज़ ये भी हो सकती है कि आपका नेक्स्ट टेन डेज़ में प्लस माइनस फ्यू डेज़ में आपका ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है from knight of wands to queen of swords. Knight जो होता है, क्योंकि आप क्वीन लेवल के हो sagittarius, आप बस ना अभी भटके हुए हो, आप अभी वो हार्ट ब्रेक में थोड़े से उलझे हुए हो, तो इसलिए आप ना अपने लेवल से घट के नाइट पे आ गए हो, बट आप क्वीन लेवल के इंसान हो। आप थोड़े टाइम और में ना वापस क्वीन लेवल पे पहुंचने वाले हो, ये मुझे दिख रहा है। तो बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में दोनों सिनेरियोज में से कौन सा आपके आपसे रेजोनेट करता है। देखते हैं लव एंड कनेक्शन डेक से हमारे पास क्या है for Sagittarius for the next ten days. Okay, और तीसरा कार्ड है, तो ये पहला कार्ड था जो गिरा था, तो इसको यहाँ पे रखते हैं। ठीक है, तो देखिए sagittarius, यहाँ पे जो हमें एनर्जीज आ रही हैं वो हैं तीन कार्ड्स की। फर्स्ट कार्ड है फॉरगिव, सेकंड है पकर अप बटर कप, तीसरा है टाइम फॉर लव फेस्ट। तो यहाँ पे ना यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं, जिसने भी आपका दिल तोड़ा, जो भी आपके साथ हुआ, हो गया, पास्ट को पास्ट में रह लेने दो। ये sagittarius, अम, मुझे नहीं पता कितनों के संग रेजोनेट कर रहा है, बट ये जो फॉरगिव वाली एनर्जी है, हार्ट ब्रेक वाली एनर्जी है, ये बहुत टाइम से आ रही है, ठीक है। तो I think now it's high time कि आप लोग, आप लोग निकल आए बाहर इस एनर्जी से। तो क्योंकि यहाँ पे यूनिवर्स, देखिए यूनिवर्स कब तक बोलता रहेगा आपको, आप यूनिवर्स की बात नज़रअंदाज कर रहे हैं तो कैसे आप बेहतर होएंगे। फॉरगिव करिए, जो भी इंसान था जिसने भी जो भी गलती करी थी, फॉरगिव करें उसे, आगे बढ़ें। क्योंकि देखिए आगे ना आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें लिखी हैं। पकर अप बटर कप, आप ना एक लव मैग्नेट बनने वाले हो अभी आगे जाके। आप बहुत लोगों को अट्रैक्ट करने वाले हो, आप बहुत पॉजिटिव होने वाले हो। लोग है ना आपको अगर रोमांटिकली ना भी सही, ऑल्दो मुझे रोमांटिकली लग रहा है कि रोमांटिकली आप बहुत लोगों को बहुत लव इंटरेस्ट होने वाले हैं। प्रपोजल तो नहीं बोलूँगी, बट आपको सुनने में आने वाला है कि लोग आप में इंटरेस्टेड हैं। और अगर रोमांटिकली नहीं तो भी लोगों को ना एकदम से लोग आपको एक लुक अप टू वाली चीज़ होती है ना, वो होने वाली है आपके साथ। लोग आपकी तरफ अट्रैक्टेड होने वाले हैं, इन्फ्लुएंस होंगे, इंस्पायर होंगे आपसे थोड़े और टाइम में, नेक्स्ट टेन डेज़ में नहीं, थोड़े और टाइम में। बट वो तभी होंगे जब आप अपने आप को एक बेहतर, अपना एक बेहतर फॉर्म में आओगे। जब आप नाइट ही बने रहोगे, क्वीन फॉर्म में आओगे ही नहीं, तो कोई क्यों अट्रैक्ट होगा आपकी तरफ? सबको क्वीन चाहिए, किंग चाहिए, किसी को नाइट नहीं चाहिए, ठीक है। तो इम्प्रूव करिए, time for a love fest. मैं बता रही हूँ बहुत लोग आपकी तरफ अट्रैक्टेड होने वाले हैं। तो अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि देखिए आप अपना टाइम ले रहे हो हील करने के लिए, इवन दो वो टाइम थोड़ा सा ज़्यादा हो चुका है, खिंच चुका है, बट तब भी आप अपना टाइम ले रहे हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सब अपना अपने हिसाब से अपनी स्पीड पे हील करते हैं। बट जब भी आप हील करेंगे ना, उसके बाद का मैं आपको बता रही हूँ कि आपके लिए बहुत सारे लोग खड़े होंगे बाहर, आपसे इंस्पायर होने के लिए, आपको कहते हैं ना, आपको मोटिवेट करने के लिए। तो लोगों की अटेंशन की कमी नहीं होगी आपके पास। अब देखते हैं चार्म्स हमें क्या बोलते हैं sagittarius के लिए। यूनिवर्स बताएं प्लीज़ क्या है आपके पास for the next ten days. Okay, हमारे पास तीन चार्म्स हैं हाथ में। एक है, एक है डी, एक है पी और एक है हमारा पैटर्न, एक ज्योमेट्रिकल पैटर्न है ये, अगर आपको दिख पा रहा है तो। नहीं दिखेगा आपको, सॉरी।
तो देखिए डी और पी है। अब आप ये देखिए कि आपकी लाइफ में डी नाम से कोई इंसान कोई हो सकता है जो सिग्निफिकेंट हो, पी से कोई हो सकता है जो सिग्निफिकेंट हो, आपका नाम हो सकता है डी या पी से, सरनेम, कोई जगह जहाँ पे आप रहते हो, सेट सिटी हो सकती है, कंट्री हो सकती है, गली हो सकती है, कोई स्कूल, ट्यूशन, कुछ भी हो सकता है डी और पी से। अब वो आप देखिए आपके लिए क्या रेजोनेट कर रहा है। दूसरी चीज़, यहाँ पे ना पैटर्न है हमारे पास, तो यहाँ पे यूनिवर्स आपको क्लियर इंडिकेशन दे रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है अपने पैटर्न्स तोड़ने की। आप अपने पैटर्न्स तोड़ नहीं रहे हो, आप उसी में ही ना कुछ फंस से गए हो। तो यहाँ पे आपको पैटर्न तोड़ना है, बहुत टाइम हो गया है, ठीक है। इससे पहले वो पैटर्न पूरा पक्का बन जाए, ख़त्म करो उसको। यहाँ पे हम मेरे पास है एक बर्ड जो कि चोंच में ना एक पत्ता जो डाली होती है वो उठाया हुआ है, और दूसरा है हमारे पास क्राइस्ट, जो क्रिश्चियंस का जो क्रॉस होता है। तो देखिए दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप क्रिश्चियन हैं, आपके पार्टनर क्रिश्चियन थे, हैं, जैसे भी आ, कोई और सिग्निफिकेंट इंसान है आपकी लाइफ में जो सिग्निफ जो क्रिश्चियन है, आप क्रिश्चियन कॉलोनी में रहते हैं, गोवा में रहते हैं आप, गोवा में क्रिश्चियंस बहुत ज़्यादा हैं, ये बहुत ही कॉमन सी नॉर्मल सी चीज़ है। बट हाँ, कुछ तो कनेक्शन है क्रिश्चियनिटी का यहाँ पर। आ, आपकी लाइफ में कोई क्रिश्चियन एंटर करने वाला हो हो सकता है। आ, मुझे ऐसा लग रहा है sagittarius की रीडिंग में पहले भी क्रिश्चियंस आए थे, क्रिश्चियन का एक क्राइस्ट का साइन आया था। आ, बताइएगा अगर ये पहले भी आया हो तो। आ, दूसरी चीज़ मुझे ऐसी लग रही है कि हो सकता है आपको क्रिश्चियंस का जो कल्चर है वो बहुत पसंद हो। मुझे जैसे उनकी वेडिंग्स बहुत पसंद है। जो पंछी है हमारे पास, बर्ड, जिसने अपनी बीक में वो पत्ता पकड़ा हुआ है, हो सकता है आपका कोई घर बन रहा हो, आप घर बना रहे हो, मकान बना रहे हो, रेनोवेशन, लैंड, प्रॉपर्टी, या फिर एक कहते हैं ना एक फैमिली बनाना, मकान नहीं घर बनाना। फैमिली ग्रो हो सकती है किसी भी तरीके से। आप पार्टनर चूज़ करके हो सकता है एक फैमिली प्लानिंग तैयार कर रहे हो, बट आपका घर बन रहा है। um, ये जो जो शिप में होता है ना स्टीयरिंग के लिए, जैसे कार में स्टीयरिंग व्हील होता है, वैसे शिप में भी डायरेक्शंस के लिए वो होता है ना, मेरे ख्याल से उसको भी स्टीयरिंग ही बोलते हैं, मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं उसको, बट um, यहाँ पे वो है हमारे पास। अब यहाँ पे यूनिवर्स आपको क्या बताना चाहते हैं ना कि आपको ना अभी लाइफ में डायरेक्शन की ज़रूरत है, आप बहुत डायरेक्शनलेस हो। तो दो चीज़ें हैं, या तो आपको डायरेक्शन की ज़रूरत है या फिर आपको डायरेक्शन मिलने वाली है, बट जो भी है अभी आप डायरेक्शनलेस हो, तो आपको नहीं पता आगे अम, किस दिशा में आगे बढ़ना है, किस पाथ पे जाना है, करना क्या है आगे, आपको यही नहीं पता कि कल क्या करना है। आप इतने फंसे से हुए हो ना इस चीज़ में, तो वो डायरेक्शनलेस वाली जो चीज़ है ना वो बहुत टाइम हो गया अभी, और वो ना एक पैटर्न सा बन गया बन गया है। तो वो पैटर्न को आप प्लीज़ उस पैटर्न को तोड़ो, क्योंकि अगर आप नहीं तोड़ोगे ना तो वो पक्का होता जाएगा। तो कोई चीज़, कोई सपोर्ट सिस्टम या कोई अपने आप को कोई exercise, mental exercise, mindfulness exercises, practices कुछ करो आप, ताकि आपको ना डायरेक्शन मिले लाइफ में, क्योंकि अदरवाइज़ तो फिर एक लाइफ बिल्कुल ज़ाया सी है। डायरेक्शन नहीं होगी लाइफ में तो क्या ही मतलब है, मतलब मतलब तो है, ऐसा नहीं है, बट फिर भी डायरेक्शन होने से ना बहुत चीज़ें आसान हो जाती हैं। ठीक है, तो sagittarius ये थी आपकी नेक्स्ट टेन डेज़ की love reading first to tenth June की। अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को imraamaa tarot को, और पार्ट बनिए मेरी imraamaa फैमिली का, मुझे अच्छा लगेगा। Thank you, bye.